नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आशीष शुक्ला और आप देख रहे हैं Deep Knowledge. ये केस स्टडी मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूं अमेज़ॉन की केस स्टडी की, कैसे अमेज़ॉन इतनी बड़ी कंपनी बनी। तो करीब दस क्वालिटीज़ मैंने इकट्ठी की हैं, उसमें से एक एक क्वालिटी मैं आपको एक एक दिन में बताऊंगा। तो कल मैंने आपको बताया था कि किस तरह से एक ग्रेट स्टोरी टेलर होना चाहिए आप जो कंपनी का सी ई ओ है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो ज़रूर देख लीजिए। आज मैं आपको एक बहुत ही खास क्वालिटी के बारे में बताऊंगा जो अमेज़ॉन के सी ई ओ के अंदर तो है, लेकिन वो उन्होंने पूरी कंपनी में ऐसे फैला दिया जैसे पूरी बॉडी में खून फैला रहता है। उसको मैं बताऊंगा आपको। उसको शॉर्ट फॉर्म में बोलते हैं ऊडा, डबल ओ डी ए। जब मैंने बोला अनिल को कि मैं आज, अनिल ने मुझसे पूछा आप आज क्या पढ़ाएंगे, तो मैंने कहा आज मैं ऊडा पढ़ाऊंगा, डबल ओ डी ए। तो स्माइल करने लगे, बोले क्या है ये? तो क्या है ये? ये एक मिलिट्री का अप्रोच है। जब भी दो देश लड़ाई करते हैं, मिलिट्री लड़ाई करती है एक दूसरे से, तो उन्होंने बहुत सी स्ट्रैटेजीज प्लान कर रखी हैं जो सक्सेसफुली एक दूसरे को हराने के लिए यूज़ करते हैं। तो उसी की एक स्ट्रैटेजी है दूसरे को हराने की, उसका नाम है ऊडा। ये क्या है मैं बताऊंगा, लेकिन उससे पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि अमेज़ॉन के पास ऊडा को यूज़ करते करते क्या क्या चीज़ें हैं। अमेज़ॉन के पास है दुनिया का सबसे एडवांस्ड और सबसे बड़ा, एक एक नहीं मल्टीपल ऑटोमेटेड वेयर हाउसेस। ये इतने बड़े हैं कि आज ट्रेडिशनल रिटेल कंपनीज जो कभी अमेज़ॉन से बहुत बड़ी बड़ी कंपनीज थी, आज वो अमेज़ॉन से बहुत छोटी हो गई हैं इन्हीं की वजह से। ये एक बड़ा सा एक तरह से दीवार खड़ा कर दिया है जिसको क्रॉस करना बाकी कंपनीज के लिए इम्पॉसिबल हो गया है। तो आप इनफैक्ट देखिएगा ऑटोमेटेड जो इनके वेयर हाउसेज हैं हमारी और आपकी इमेजिनेशन के बियॉन्ड है। तो अगर कभी आप कोई भी बिजनेस करना चाहते हैं, you have to start thinking of having something like this. हो सकता है आपका फील्ड रिटेल का ना हो, कोई और फील्ड हो, बट जो फ्यूचर होगा वो अनइमेजिनेबल रहेगा। तो ये ऑटोमेटेड वेयर हाउसेस अनइमेजिनेबल है। किया कैसे है? ऊडा की मदद से। दूसरा चीज़ बहुत ही क्लियर है जेफ बेजोस को अमेज़ॉन में, और वो है प्राइसेस। वो जेफ बेजोस कहते हैं कि चाहे आज, चाहे दस साल बाद, चाहे सौ साल बाद, कस्टमर एक चीज़ तो हमेशा पसंद करेगा और वो है सस्ती चीज़ें। तो धीमे धीमे करके पता नहीं कैसे किया है अमेज़ॉन ने, क्योंकि मैं अभी रिसेंटली एक बुक सेल करने की कोशिश कर रहा था मैंने, बट वो फिजिबल नहीं है। मैंने एक सौ बीस रुपये की किताब खरीदी थी, मैंने एक सौ एक सौ दस तो प्राइस था उसका, सेलिंग प्राइस, घाटे में बेचना पड़ता, प्लस हमको लखीमपुर से तो कुरियर करना पड़ेगा तो और घाटा। तो we can not actually match the prices that Amazon offers. वो कैसे करता है हमको पता नहीं, लेकिन कैसे करता है? थ्रू ऊडा। आपको पता चलेगा ऊडा क्या है।
तीसरी चीज़, अमेज़ॉन ने ढेर सारे कस्टमर्स इकट्ठे किए हैं, ढेर सारे सेलर्स इकट्ठे किए हैं। मतलब उसने ऐसे ऐसे ऑफर्स दिए हैं अपने कस्टमर्स को। आपको पता है ना, किंडल, अमेज़ॉन किंडल नाम का एक ऐप है जिसमें कि एक, एक इंस्ट्रूमेंट बना है जिसमें कि बहुत से लोग अपनी बुक्स और स्टोरीज देते हैं सस्ते में बेचने के लिए। तो ऑथर्स को ऐसा ऐसा ऑफर दिया है, डिलीवरी कंपनीज हैं, कुरियर कंपनीज हैं, उनको इतने बड़े बड़े ऑफर दिए हैं कि आज भी वो परमानेंट कस्टमर्स हो गए हैं अमेज़ॉन के। कैसे हुआ है? दुनिया में सबसे ज़्यादा दुकानें तो अगर किसी गली में हैं तो अमेज़ॉन की शॉप में, अमेज़ॉन का जो साइट है उस पर ढेर सारी शॉप्स हैं जो थर्ड पार्टी है। तो कैसे हुआ है? आपको पता है इसका आंसर क्या है? ऊडा। ऊडा को यूज़ करने के लिए अमेज़ॉन ने दो चीज़ों का यूज़ किया है। एक तो अग्रेशन का, मतलब सनक है उनके पास, पागलपन है, और दूसरा एक्सपेरिमेंटेशन। ऊडा बेसिकली एक्सपेरिमेंटेशन का एक तरीका है। इन इसमें चार चीज़ें होती हैं, ओ ओ डी ए। आपको पता है नहीं क्या है ये? ओ मतलब ऑब्जर्व, अपने कॉम्पिटिटर्स को, अपने कस्टमर्स को, खासतौर से अपने कस्टमर्स को ऑब्जर्व करिए। ऑब्जर्वेशन मतलब वो क्या सोचता है, क्या करता है, वो क्या खरीदता है, क्यों खरीदता है, क्यों नहीं खरीदता है, कुछ दिन तक खरीद रहा था फिर छोड़ दिया, अब क्यों खरीद रहा है, वगैरह वगैरह। ऑब्जर्व। मिलिट्री में लोग करते हैं, ओपोनेंट्स ज़्यादा हैं कि कम हैं, कहाँ कहाँ पर हैं, उनके पास कौन कौन सी गन है, क्या हमारे पास उनसे ज़्यादा ताकत है कि नहीं है, ये सब चीज़ों को कैसे मालूम पड़ेगा? Through observe. ये तो सिंपल सी चीज़ सब लोग जानते हैं। लेकिन दूसरा पॉइंट बड़ा मुश्किल है और वो है ओरिएंट। मान लीजिए आपके सामने आपका ओपोनेंट है, आप उसको नहीं हरा सकते, तो अपने को कैसे एक स्टेप बदलना होगा। एक कहावत है हमारे यहाँ, हिंदी में कहावत है, मुश्किल में किसको बाप बना लीजिए, किसी भी जानवर को बाप बना लीजिए, गधे का नाम कहते हैं लोग। लेकिन ये मिलिट्री में बहुत पावरफुल स्ट्रैटेजी है, ऑब्जर्व ओरिएंट, अपने आप को कैसे तैयार करें। तो ये जो वेयर हाउसेस तैयार किए गए हैं ये ओरिएंट की वजह से ही तैयार किए गए हैं कि कैसे हम कस्टमर के सबसे नज़दीक रहें, कैसे हम उनको तुरंत सामान पहुंचा सकें। Observe, orient. D, D for D for क्या है पता नहीं? डी फॉर डीप नहीं है, डी फॉर है डिसाइड। जब आपने कोई ऑब्जर्वेशन किया, आपने ओरिएंट कर लिया अपने आप को कि मुझे यहां से कुछ करना है, तो खाली बैठे मत रहो। बहुत सी कंपनीज को पता है कि ये करना है, बहुत से लोगों को पता है करना है, उसके बाद डिसाइड करो कि मुझे क्या करना है, चाहे गलत ही डिसीजन हो। अमेज़ॉन बहुत से रॉन्ग डिसीजंस लेता है, मतलब बहुत से एक्सपेरिमेंट्स करता है, बहुत से रॉन्ग इन्वेस्टमेंट्स करता है, लेकिन वो करता है। ये जेफ बेजोस कहते हैं कि अगर आप एक्सपेरिमेंट करते हो और पहले से तुम्हें पता हो कि सही एक्सपेरिमेंट है तो तो फिर वो एक्सपेरिमेंट नहीं होता, आप बहुत से गलतियां करोगे, but you have to decide that you have to do this. और जब आपने डिसाइड कर लिया तो एक्ट करो। A for act.
Observe, orient, decide and act, simple सी चीज़ है। और मैंने इसको जब से पढ़ा था, पहली बार पढ़ा था, मैंने इसको यूज़ करना शुरू किया, I can see the effect of this in my own life, in my own channel, in my own work. Observe करो, अपने आप को ओरिएंट करो, फिर एक डिसाइड करो कि मुझे क्या करना है। गलत हो सही हो उससे फर्क नहीं पड़ता, सब लोग गलत बोले आपको, लेकिन आपने डिसाइड करिए, उसके बाद एक्ट करिए। अगर वो गलत है फिर से ऑब्जर्व करिए, ओरिएंट करिए, डिसाइड करिए। अब हुआ क्या, जब अमेज़न ने शुरू किया काम, उस समय ऑनलाइन कोई खरीदता ही नहीं था सामान, और <clears throat> लोग यही कहते थे कि ठीक है यार, जो ऑनलाइन सेल्स होती है वो एक परसेंट मार्केट शेयर है बस, ज़्यादा नहीं है। फिर वो एक परसेंट का दो परसेंट हो गया, फिर तीन परसेंट हो गया, फिर चार परसेंट करते करते आज भी कहते हैं दस परसेंट से ज़्यादा मार्केट शेयर नहीं है ऑनलाइन। मतलब जितना भी दुनिया में सामान बिकता है उसका केवल दस परसेंट है जो ऑनलाइन बिकता है। लेकिन अमेज़न ने कहा ये बहुत फास्ट ग्रोइंग चैनल है जिसमें कि मुझे मार्केट डोमिनेंट प्लेयर होना है। तो एक तरफ तो ठीक है, ट्रेडिशनल मार्केट वाले बोलते रहे कि हाँ रिटेलर्स की एक परसेंट, दो दो परसेंट है, तीन परसेंट है, लेकिन आज की डेट में बड़ी बड़ी कंपनीज भी उतना सेल्स नहीं उठा रही है जितना अमेज़न उठा रहा है। चालीस परसेंट मार्केट शेयर है अमेज़न का जब हॉलिडे सीजन आता है। छुट्टियों में लोग पहले जाते थे रिटेल की दुकानों में, लेकिन अब लोग जाते हैं अमेज़न पे। मेरा लास्ट जो फिगर है दो हज़ार सोलह का, नवंबर दिसंबर में दो हज़ार सोलह में अमेज़न ने अड़तीस परसेंट मार्केट शेयर ऑनलाइन का कमाया है, जितनी भी खरीदी बेची हुई है, और बाकी सारी कंपनीज ने मिलकर के बीस परसेंट खाली कमाया है। तो this is one of the things that Amazon uses aggressively and madly. कोई भी स्टेप लेना होता है तो उनको चारों चीज से पास होना है, observe, orient, decide and act. आप मुझे बताइएगा कि आप अपने बिजनेस में कैसे यूज करते हैं इस, इस स्टेप को। Thank you. दोस्तों, हमारी प्लेलिस्ट में जो बुक सीरीज़ है उसको हमको हटाना पड़ रहा है because बहुत सी कंपनीज़ हैं जो कि बुक्स लिखती हैं, वो चाहती हैं कि उनकी बुक्स को हम इस तरह से पब्लिक में रीड ना करें। लेकिन आपको अगर ये पूरी की पूरी बुक सीरीज़ पढ़नी है, समझनी है, तो हमारे साथ प्राइम मेंबर बन जाइए, तो उसमें हम आपके साथ शेयर कर सकते हैं पूरी की पूरी बुक सीरीज़। और अगर आप में से किसी को भी पर्सनली मुझसे गाइडेंस चाहिए, मुझसे हेल्प चाहिए, तो ज़ेनो का बेसिक course ज़रूर ज्वाइन करिए। Thank you so much.